जैसे ही आप बाहर आते हैं, आप सक्रिये हो जाते हैं, रजस शुरू हो जाता है अगर आप परियाप्त जागरुक हुए या परियाप्त खुश किस्मत हुए तो सत्व आपको छुएगा वरना रजस का रंग ऐसा है कि जब तक सब अच्छा चलता रहता है, वो अच्छा रहता है जैसे ही बुरा सिलसिला शुरू होता है, रजस बहुत ही जादा बुरा हो जाता है तो इन नौ दिनों में सबसे बढ़कर जीवन के हर पहलू को उत्सव के रूप में मनाना ये सबसे महत्वपून है अगर आप हर चीज को उत्सव के रूप में लेते हैं तो आप जीवन को लेकर गंभीर ना होते हुए भी पूरी तरह जुड़े होना सीख लेते हैं अभी जादा तर इनसानों के साथ समस्या ये है कि अगर उन्हें कोई चीज महत्वपून लगती है तो वे उसे लेकर बहुत गंभीर हो जाएंगे अगर उन्हें लगता है कि वो उतना महत्वपून नहीं है तो वे उसे लेकर लापरवा हो जाएंगे उसमें जरूरी भागीदारी नहीं दिखाएंगे ये सही तरीका नहीं है सही रास्ता जीवन का रहस से बस यही है हर चीज को बिना गंभीर हुए देखना मगर पूरी तरह जुड़े रहना किसी खेल की तरह यही वज़े है कि जीवन के सबसे गहन पहलूँ का उत्सव मनाया जाता है ताकि आप उसे चूके नहीं